हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लौकी और कच्चे आलू से बनने वाली बहुत ही tasty और हेल्दी नाश्ते की recipe लेकर आई हूँ, जिसे बच्चे से लेकर बड़े तक सभी को बहुत पसंद आती है। अक्सर घर में बच्चों को लौकी पसंद नहीं आती है, पर इस तरह से अगर लौकी की ये नाश्ते बनाकर आप देंगे तो बच्चे की थाली में से कब ये चट हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इसे बनाने के लिए गैस पर मैंने रखा है एक पैन और उसमें एक चम्मच मैंने डाला है ऑयल और साथ में एक छोटा चम्मच राई और साथ में एक छोटा चम्मच मैंने साबुत जीरा डाला है और साथ में मैंने दो हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया था और मैंने सात से आठ करी के पत्ते इन सभी को मैंने डाल लिया है और इसे हल्का सा चटकने देंगे, क्रैकल होने देंगे। जब ये अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तो मैंने एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है जिसे मैंने स्लाइसेस में कट कर लिया है, इसे भी हम डाल लेंगे और इसे हल्का सा सॉफ्ट होने देंगे। जब प्याज हमारा सॉफ्ट हो जाएगा तो मैं इसमें डाल रही हूँ एक टमाटर जो मैंने बारीक कट करके लिया है, इसे भी डालकर इसे भी हल्का सा सॉफ्ट होने देंगे। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाएगा टमाटर तो मैं इसमें डाल रही हूँ दो पिंच हल्दी और साथ में एक छोटा चम्मच के करीब मैंने इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड किया है और इसे भी कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे ताकि लहसुन और अदरक का जो कच्चापन है वो दूर हो जाए। जब ये लहसुन और अदरक का कच्चापन दूर हो जाएगा तो मैं इसमें ऐड करूँगी एक कप बारीक कद्दूकस किया हुआ आलू। तो ये मैंने मोटे वाले लच्छे वाले, मोटे वाले पोर्शन से किया है इसे कद्दूकस और साथ में मैंने लौकी को भी मोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है और मैंने एक कप आलू लिया है, एक कप मैंने इसमें लौकी लिया है। इसको हमें तब तक पकाना है जब तक आलू जो है वो पक ना जाए और लौकी जो है वो भी सॉफ्ट ना हो जाए। मतलब करीबन हमें 80 से 90 परसेंट इसे कुक कर लेना है। तो इसे कुक करने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट बस लगेंगे और ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं जो आलू है वो भी अच्छे से पक गया है, लौकी भी। तो बस गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और यहाँ पर मैं ले रही हूँ वन थर्ड कप पोहा जिसे मैंने सोख करके रखा था और वन थर्ड कप हमने पोहा लिया है तो उतना ही मैं वन थर्ड कप के करीब मैं ले रही हूँ दही और साथ में इन दोनों को हम ग्राइंड कर लेंगे, फाइन सा इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे।
और इसे हम डाल लेंगे जो हमने मिक्सचर तैयार किया है उसमें। मैंने अलग बाउल में नहीं निकाला है फ्रेंड्स, आप चाहें तो निकाल सकते हैं, पर मैं ज़्यादा बर्तन नहीं गंदा कर रही हूँ, इसीलिए मैंने जो पैन में मैंने पकाया है उसी में डाल रही हूँ। और गैस की फ्लेम बंद है फ्रेंड्स, गैस की फ्लेम हमने ऑन नहीं किया है। और हमने जो इसमें पोहा और दही का मिक्सचर बनाया है वो भी हम डाल लेंगे। और इसमें हम एक छोटा चम्मच पाव भाजी मसाला, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला और साथ में मैंने एक कप इसमें सूजी ली है बारीक वाली और थोड़ा सा हमने धनिया पत्ता बारीक कट करके इसमें ऐड किया है और नमक हम स्वाद के अनुसार इसमें ऐड करेंगे और साथ में हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर एक कप ही पानी लिया है। मैंने आ, सारा अमाउंट मैंने आपसे शेयर किया है। एक कप आलू, एक कप लौकी, एक कप सूजी और एक कप पानी। एक एक कप हम इसमें ऐड करेंगे और बस इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि लौकी, टमाटर, आलू सब अच्छे से मिक्स हो जाए सूजी। तो ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गई है। तो इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देते हैं। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं जो अब हमारा सूजी है वो अच्छे से फूल हो फूल गया है और हल्का सा थिक हो गया है। तो बस इस स्टेज पर मैं डालूँगी इसमें आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और ये थोड़ा सा थिक है ना, इसीलिए मैं यहाँ पर ऐड करूँगी एक चौथाई कप के करीब मैंने इसमें पानी ऐड किया है। आपका अगर बैटर थोड़ा पतला ही है तो आप मत ऐड कीजिएगा, मेरा जो बैटर था थोड़ा गाढ़ा था, मैंने इसीलिए इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया है। और एक गैस पर हम रखेंगे एक पैन। तो ये मेरे पास मीडियम साइज़ की पैन है, मैंने उसी का इस्तेमाल किया है। आपके पास अगर छोटा पैन है तो आप छोटे पैन में भी बना सकते हैं, अगर आपका बड़ा पैन है तो आप एक ही बार में बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने पैन को थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लिया है और उसके ऊपर सफ़ेद वाली तिल को स्प्रेड कर दिया है ताकि जो नाश्ता है वो देखने में थोड़ा अट्रैक्टिव लगे। और जो हमने बैटर तैयार किया है उसे भी हम पूरे पैन में फैला देते हैं, स्प्रेड कर देते हैं और इसे ढककर एक से दो मिनट तक लो फ्लेम पर पका लेंगे। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, हमें हाई फ्लेम नहीं करना है। ऊपर से जब सूख जाए तो ऊपर से हल्का सा मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया है और इसे हम पलट लेंगे। तो ध्यान से पलटिएगा फ्रेंड्स, ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है तो इसे पलटने में थोड़ी सी आपको परेशानी हो सकती है, टूट भी सकती है, इसलिए आप इसे ध्यान से पलटिएगा। और पलट कर आप देख सकते हैं हमने इधर भी एक मिनट के लिए पका लिया है तो दोनों साइड अच्छे से गोल्डन कलर आ गया है। देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है हमारा नाश्ता। तो बस हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। इसी तरह से बाकी जो हमारे नाश्ते हैं उसे भी हम बनाकर रेडी कर लेते हैं। इस बैटर से मैंने यहाँ पर चार नाश्ते बनाकर रेडी किया है और इसे आप चटनी के साथ, सॉस के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो अगर फ्रेंड्स आपको हमारी आज की ये हेल्दी लौकी आलू की नाश्ते की रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिल सके। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।